ओम शांति। आज 3 अगस्त 2021 है। कल के अव्यक्त इशारों में बाबा ने हमें न्यारा रहने के लिए डायरेक्शन दिया था, लेकिन न्यारेपन के साथ साथ बाबा एक और चीज़ को ऐड करते हैं और वो है प्यारापन। तो कैसे न्यारे और प्यारे रहा जाए, आइए जानते हैं बाबा के अव्यक्त इशारों से। हर बात में, वृत्ति में, दृष्टि में, कर्म में न्यारापन अनुभव हो। यह बोल रहा है लेकिन न्यारा न्यारा, प्यारा प्यारा लगता है। आत्मिक प्यार। नंबर वन ब्रह्मा की आत्मा के साथ आप सभी को भी फरिश्तापन परमधाम चलना है। तो मन की एकाग्रता पर अटेंशन दो, ऑर्डर से मन को चलाओ। तो न्यारेपन के साथ साथ प्यारापन, जैसे कि शास्त्रों में गायन है कि गाय की पूंछ को पकड़ करके पार हो गए, तर गए। तो हम भी ऐसे ही ब्रह्मा बाबा जो नंबर वन आत्मा बन के दिखाया पुरुषार्थ से और सबसे ऊंच पद को पाया, ऐसे ही पूंछ पकड़ने का अर्थ है उनको फॉलो करना, उनके साथ चलने के लिए वैसे ही स्थिति धारण करना। लेकिन यहाँ बाबा ने अंडरलाइन कराया है प्यारेपन के अंदर भी आत्मिक प्यार। कई बार हम जब अति प्यारेपन के लिए कोशिश करते हैं और आत्मिक प्यार को भुला देते हैं तो कहीं ना कहीं दैहिक प्यार उत्पन्न हो जाता है जो हमें न्यारा रहने नहीं देता। जिससे प्यार होता है उसकी अवस्था हमारी अवस्था को भी ऊपर नीचे करती है। जिससे प्यार होता है उसके प्रति कोई ना कोई संवेदना के साथ साथ एक एक्सपेक्टेशन भी जुड़ जाती है। इन सबसे भी न्यारा रहना है, जिससे प्यारे हैं उससे भी न्यारा रहना है, इसके लिए आत्मिक प्यार। जैसे ब्रह्मा बाबा का देखा, बच्चों के लिए रात रात भर जाग कर के योग भी किया, लेकिन उसके बाद जो भी ड्रामा में सीन हुआ न्यारे हो गए। तो इसलिए बाबा ने हमें इसके लिए एक जो चाबी दी है आज के अव्यक्त इशारों में, वो है मन की एकाग्रता। मन को ऑर्डर पर चलाओ। जो हमारा मन हमारी अवस्था और पुरुषार्थ के हिसाब से संकल्प क्रिएट करे, वायुमंडल, वातावरण या जो परिस्थिति है उसके हिसाब से नहीं। स्वस्थिति में टिकना, ये है मन की एकाग्रता।
मन में एक ही बाबा, तो जहाँ पे एक रस अवस्था होती है, एक रस स्थिति होती है, वहाँ पे हमें अपने मन को ऑर्डर करना आसान हो जाता है। इसलिए जब अपने मन को ऑर्डर प्रमाण चलाएंगे तो मन एकाग्र हो सकता है और एकाग्र मन से हम दूसरी सभी बातों से न्यारे हो सकते हैं। और साथ ही साथ जितना बाबा का प्यारा उतना ही दुनिया से न्यारा। बाबा का प्यारा हमें आत्मिक स्वरूप में टिकाता है, हमें आत्मिक प्यार करना सिखाता है। बाबा हमारे सामने एग्जाम्पल है आत्मिक प्यार से, जिनको हम देख नहीं सकते, जिनको हम अपने सामने छू नहीं सकते, लेकिन फिर भी कितना प्यार अनुभव करते हैं। ऐसे ही लोगों को हमसे भी आत्मिक प्यार अनुभव हो। ओम शांति।